जय हिंद दोस्तों, आज मैं बताने जा रहा हूं आपको चेक बाउंस के बारे में। आपने देखा होगा अक्सर लोग किसी को चेक दे देते हैं, अकाउंट पे पैसा नहीं रहता है और चेक बाउंस कर जाता है, या फिर सिग्नेचर वो गलत कर देता है और आपको चेक दे देता है और चेक बाउंस कर जाता है। इतनी परेशानी होती है इस मामले में कि कहा नहीं जा सकता। मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि पूरे देश में, पूरे भारत में अभी 20 लाख मामले, लगभग 20 लाख मामले चेक बाउंस के चल रहे हैं। हर कोर्ट में कोई ना कोई मामला चेक बाउंस के रिलेटेड चल रहा है और वो कम दिनों से नहीं चल रहा है, कोई 2 सालों से चल रहा है, कोई 5 सालों से चल रहा है, कोई 10 सालों से चल रहा है। ऐसे ऐसे मामले चल रहे हैं और लोग परेशान हैं। 1 लाख पचास हज़ार, दस हज़ार, दो लाख, ढाई लाख, पाँच लाख, दस लाख का मामला है और लोग सालों से उसमें लगे हुए हैं, कोई रिजल्ट नहीं आ रहा है, कोई जजमेंट नहीं आ रहा है। इसी को देखते हुए, इसी को देखते हुए जल्द ही प्रधानमंत्री मोदी जी कानून में बदलाव करने जा रहे हैं। पहले तो आपको पता ही होगा कि चेक बाउंस जब करता था, आपने किसी को चेक दिया और सिग्नेचर मैच नहीं हुआ या फिर अकाउंट में पैसा नहीं है, चेक बाउंस हो गया, या फिर आपको किसी ने चेक दिया, आपका सिग्नेचर मैच नहीं हुआ या फिर अकाउंट में पैसा नहीं है, चेक बाउंस हो गया। कोई भी मामले में होता क्या था, जब बैंक से लौट के जब चेक आता था तो उसके साथ एक रिपोर्ट आता था कि आपका चेक इस कारण से बाउंस हो गया। तो एक महीने का समय होता था, एक महीने के अंदर में आप उस व्यक्ति को कैश पैसा दे सकते थे या फिर दूसरे माध्यम से पैसा दे सकते थे या फिर फिर से नया चेक दे सकते थे। ये प्रावधान था। इसके अलावा अगर चेक बाउंस कर गया, अगला व्यक्ति अगर इस पर सीरियस नहीं ले रहा है, दोबारा चेक नहीं दे रहा है, पैसा नहीं दे रहा है, आपको परेशानी हो रही, तो एक महीने के बाद उसके खिलाफ आप मुकदमा कर सकते थे। अगर आप मुकदमा करते थे तो उसे 2 साल का सज़ा या फिर जो जितना रकम है चेक पर, चेक पर जितना रकम है जो बाउंस किया है, वापस आया है, उसका डबल रकम देने का प्रावधान था। ये ऑर्डर कोर्ट करता था। जब आप कोर्ट जाते थे, उस पर मुकदमा करते थे चेक बाउंस का, तो उसे 2 साल का सज़ा का प्रावधान था। या फिर मैंने आपको बताया कि जो रकम, रकम जो चेक पर भरा हुआ रहता था उसका डबल देना होता था उसको। लेकिन होता क्या था कि इसमें बहुत टाइम लगता था। टाइम का तो मत पूछिए, इतना टाइम लगता है कि मैंने बताया ना आपको कि 2 साल, 3 साल, 10 साल, 5 साल, इतने दिनों से लोग लटके हुए हैं। पूरे देश में 20 लाख केस पेंडिंग है। इसी को लेकर व्यापारी का एक प्रतिनिधि मंडल, दिल्ली में कुछ व्यवसायी का प्रतिनिधि मंडल प्रधानमंत्री मोदी से हाल ही में मिला था और उन्हें यह सजेशन दिया था, उन्हें बताया था कि ऐसे ऐसे मामले चल रहे हैं, बहुत परेशानी में हम लोग चल रहे हैं, ऐसे में तो मेरा व्यापार नहीं चल पाएगा, जितने कारोबारी है वो सब बर्बाद हो जाएंगे, क्योंकि लगभग 20 लाख मामले पेंडिंग है। उन्हें एक एग्जाम्पल भी दिया गया। तो मोदी जी का भी मंशा है, मोदी जी हमेशा कहते रहते हैं कि डिजिटल लेन देन को बढ़ावा दिया जाए, डिजिटल लेन देन जो ऑनलाइन लेन देन होता है उसका बढ़ावा दिया जाए, किसी भी प्रकार से ऑनलाइन ही लेन देन करें। इसका बढ़ावा देने के लिए मोदी जी ने कहा कि इस पर जल्द ही कानून में बदलाव किया जाएगा। प्रधानमंत्री मोदी ने वादा किया, उन व्यवसायियों से वादा किया कि इस कानून को बहुत कड़ा प्रावधान के साथ फिर से लागू किया जाएगा, इसमें संशोधन किया जाएगा। अब संशोधन क्या किया जाएगा मैं आपको बता दूं। मोदी जी का कहना है कि इस कानून को संशोधन करके जो दो साल का सजा का प्रावधान था या फिर डबल देने का प्रावधान था, जिसमें 10 साल, 20 साल, 15 साल, 5 साल लग जाता था, लोग परेशान होते थे। एक तो पैसा फंसा हुआ होता है लोगों का, ऊपर से परेशान होते हैं। तो इस विधेयक को पास करवा के इस कानून में बदलाव किया जाएगा और कानून में ये बदलाव किया जाएगा कि अब मात्र दो महीने का समय दिया जाएगा। जैसे कि आपको किसी ने चेक दिया और वो बाउंस हो जाता है, किसी कारण से बाउंस हो जाता है, चाहे सिग्नेचर मैच नहीं होने के कारण से या फिर पैसा अकाउंट पे नहीं रहने के कारण से, या फिर अगले ने आपके साथ फर्जीवाड़ा किया, कुछ गलत चेक दे दिया, किसी कारण से बाउंस होता है, तो फिर आप उसे मात्र दो महीना का समय दे सकते हैं। कानून के तहत ही दो महीना का समय ही होगा, आपको देने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन दो महीना ही वेट आपको करना है। दो महीने के अंदर में उसको क्या करना है कि उसके अंदर में है चेक के साथ फिर से चेक देगा और आपका जो नुकसान हुआ है वो भी भरपाई करेगा। इसके अलावा बता दो कि अगर आपका कोई नुकसान न भी हुआ है तो भी अगर चेक बाउंस कर जाता है तो अगले से पेनाल्टी का डिमांड कर सकते हैं, ये प्रावधान रहेगा। मतलब कि मैक्सिमम इसमें मिनिमम एक महीना और मैक्सिमम दो महीने का समय ही दिया जाएगा। एक से दो महीने के अंदर में वो व्यक्ति अगर पेनाल्टी के साथ आपका भुगतान नहीं करता है या फिर चेक फिर से पेनाल्टी के साथ जुर्माने के साथ आपको दोबारा नहीं देता है या फिर कैश में या फिर डिजिटल लेन देन के द्वारा आपका पैसा वो नहीं देता है, तो फिर दो महीना पूरा होते ही, जैसे दो महीना पूरा होगा, जैसे चेक बाउंस किया आपने कंप्लेन किया, जैसे ही दो महीना पूरा हो जाता है तत्काल प्रभाव से अब उसे जेल की हवा खानी पड़ेगी और साथ में उस पर जुर्माना भी लगाया जाएगा। मतलब कि जेल के हवा खाने के साथ साथ उसमें जुर्माना का भी प्रावधान किया गया है। अब कोई भी चेक बाउंस के मामले में नहीं बच सकता है, क्योंकि इसके केसेस इतने आ रहे हैं, इतने आ रहे हैं कि सरकार भी अब परेशान है कि एक तो कोर्ट में बाकी काम, बाकी जो केस पेंडिंग है, जितने भी केस पेंडिंग है, चाहे सिविल से रिलेटेड हो चाहे क्रिमिनल से रिलेटेड हो, इसी में पूरा कोर्ट फंसा हुआ है, पूरा कोर्ट परेशान है। बीस बीस साल से, दस दस साल से, पंद्रह पंद्रह साल से केस पेंडिंग है। इसी में मैं आपको बता दूं कि 20 लाख से ऊपर चेक बाउंस का मामला पेंडिंग है। इससे सरकार भी अब परेशान हो गया हुआ है, कोर्ट भी परेशान हो गया हुआ है। इसीलिए जल्द ही नए विधेयक के साथ, नए विधेयक के साथ साल 2022 में ही इसे पारित किया जाएगा संसद में जल्द ही, और ये प्रावधान लागू किया जाएगा कि इस मामले को मात्र दो महीने में निपटाया जाएगा, क्योंकि इसमें ना गवाह की जरूरत पड़ेगी, ना ही किसी चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी, ना ही आपको साबित करने की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि कोई बंदा आपको चेक देता है वही आपका सबूत है, वही आपका गवाह है। और जो चेक बाउंस होगा तो बैंक की तरफ से जो स्लिप मिलेगा वही आपका प्रूफ होगा। जो व्यवसायी का टीम, जो व्यवसायी का समूह प्रधानमंत्री से मिला था, उन्होंने कहा था कि जितने भी चेक बाउंस होते हैं तो हम लोगों को अदालत का सहारा लेना पड़ता है, कोर्ट का सहारा लेना पड़ता है। और कोर्ट का स्थिति तो मालूम ही है कि इसमें 10 साल, 5 साल, 2 साल, 3 साल लग जाता है। एक तो पैसा फंसा हुआ होता है, ऊपर से खर्च भी होता है, समय भी बर्बाद होता है, परेशानी भी होती है और कारोबार पर भी असर पड़ता है। इसी पर प्रधानमंत्री मोदी ने वादा कर दिया कि इसी साल इस कानून में संशोधन किया जाएगा और इस विधेयक को जल्द ही पारित करवाया जाएगा। इससे अब कारोबारियों को परेशानी बहुत कम होगी। वैसे प्रधानमंत्री मोदी जी बार-बार कहते हैं कि डिजिटल लेन देन करिए, ऑनलाइन लेन देन करिए, अकाउंट टू अकाउंट लेन देन करिए, इसमें कोई टेंशन ही नहीं होता है, कोई परेशानी ही नहीं होता है। हो सकता है आने वाले समय में ये कानून में बदलाव जब हो जाए तो हो सकता है आने वाले समय में अगर और भी दिक्कत हो लोगों को तो चेक का सिस्टम ही ख़त्म कर दिया जाए। दोस्तों, इससे संबंधित या फिर किसी और टॉपिक से संबंधित मन में सवाल हो, प्रश्न हो, कुछ पूछना हो, कुछ जानना हो, कुछ सलाह हो, कुछ सुझाव हो, कमेंट बॉक्स में लिख डालिए। किसी नए टॉपिक पर वीडियो चाहिए वो भी कमेंट बॉक्स में लिख डालिए, उस टॉपिक पर वीडियो बनाने का प्रयास करूंगा। मेरे चैनल पर नए हैं, पहली बार आप आए हैं, पहली बार वीडियो को देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बगल में बेल घंटी है उसको भी दबा लीजिए। अगर आप मेरे पहले से सब्सक्राइबर हैं, पहले से आपको वीडियो मिल रहा है तो इसके लिए आपको धन्यवाद देता हूँ, आभारी हूँ आपका। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जो नए टॉपिक पर होगा वो आप ही का टॉपिक होगा। तब तक के लिए शुक्रिया, धन्यवाद, जय हिंद दोस्तों।